Hello everyone, welcome to the Shiksha education. तो आज जो है वो हम लोग अपना पढ़ने वाले लास्ट चैप्टर Class 10 के साइंस का, जो हम लोग का है how do organism reproduce. बहुत ही ज़्यादा अच्छा चैप्टर और important चैप्टर होने वाला है। और इससे पहले हम लोग ने सारे चैप्टर Class 10 के साइंस के, क्लास मैथ के ऑलरेडी ख़त्म कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो उसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग जाइए उसको देखिए और अपने सारे के सारे कॉन्सेप्ट को जो है वो क्लियर करिए। तो आते हैं सीधे अपने चैप्टर पर जो हम लोग को कौन सा पढ़ना है, how do organism reproduce. तो सबसे पहले ये समझिए कि ये क्यों ज़रूरी है। तो जब से दुनिया बनी है अभी तक के जो जनरेशन हम लोग की चली आ रही है, ये क्यों चली आ रही है, ये बेसिकली इसी के ऊपर हो रही है कि ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस कैसे हो रहा है, हम लोग के बाद वाली जनरेशन जो है वो कैसे आ रही है। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर जो है उसी के ऊपर जो है बेस होने वाला है। तो जैसे जैसे दुनिया चलती जा रही है, आगे बढ़ती जा रही है, तो ये एक डीएनए का ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो जैसे जैसे डीएनए जो ट्रांसफॉर्म हो रहा है, तो वो डीएनए में जो है ट्रांसफॉर्मर जो हो रहा है वो पूरा का पूरा एक एक्वायर्ड नहीं है। जैसे कि आप लोग के अंदर कोई कैरेक्टर है, अब वो डीएनए आप लोग का जब ट्रांसफ़र होगा तो आप लोग के कैरेक्टर जो है आप लोग के आगे वाले जनरेशन में जाएंगे। तो क्या पूरे का पूरा जो जनरेशन है आगे जा रही है, क्या एग्जैक्ट जा रहा है? क्यों? क्योंकि ये Chemical Reaction से आगे जा रहा है। तो Chemical Reaction एकदम हंड्रेड एक्वायर तो होती नहीं, हंड्रेड परसेंट, कुछ ना कुछ उसमें जो है वेरिएशन होता ही होता है। तो इसी वजह से जो डीएनए जो ट्रांसफ़र होता है, तो डीएनए में जो जो हम लोग के जीन होते हैं वो पूरा का पूरा एक्यूरेट जो है वो हम लोग के ट्रांसफ़र नहीं होते, हल्की सी जो है वो वेरिएशन होती होती है, जैसे कि कलर चेंजेस, हाइट चेंजेस, ये सब एग्जैक्ट जो है वो आगे नहीं जाता है। तो इसके अंदर सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है, इसके अंदर आता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन और आप लोग का एक होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब बेसिकली असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो होता है जिसके अंदर जो है पेरेंट एक होते हैं, सिर्फ एक ही पेरेंट होते हैं और उसमें से जो है सेल डिवाइड होती है। इसको अभी डिटेल में और पढ़ेंगे। और सेक्सुअल में जो होते हैं दो पेरेंट होते हैं, दो पेरेंट जो होते हैं वो डॉटर में जो होते हैं वो डिवाइड होते हैं। अब असेक्सुअल मतलब एक होते हैं पेरेंट, दो पेरेंट नहीं होते, सिंगल पेरेंट होता है, वो डॉटर में डिवाइड होता है। तो उसके अंदर कितने पार्ट होते हैं, उसके अंदर आता है फ्यूजन, आप लोग का हो जाता है फ्रेगमेंटेशन, एक आप लोग का हो जाता है वेगामेंटेटिव प्रोपोगेशन, एक आप लोग का होता है स्पोर फॉर्मेशन। इसको अभी अच्छे से पॉइंट टू पॉइंट हम लोग पढ़ने वाले हैं। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है हम लोग का, ये जो है इन फ्लावरिंग के अंदर यानी फ्लावर प्लांट के अंदर होता है, और दूसरा हम लोग का किसके अंदर होता है, इन ह्यूमन, एक फ्लावर के अंदर एक ह्यूमन के अंदर, एनिमल भी आ सकते हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं क्या था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जो कि क्या होता है, एक यूनिसेलुलर सिंग होता है। क्या मतलब यूनिसेलुलर का एक सिंगल सेल होता है, जो कि आप लोग का जो है parent cell divided daughter cell, यानी कि एक सेल होता है यूनिसेलुलर सिंगल सेल होता है। असेक्सुअल में जैसे कि नेम में ही ए लगा हुआ है, तो एक सेल जो होता है वो डिवाइड होता है डॉटर में, उसको हम लोग कहते हैं असेक्सुअल पेरेंट, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब उसके अंदर आप लोग का आता है फ्यूजन। अब ये फ्यूजन भी जो होता है तो बेसिकली आप लोग का दो पार्ट में डिवाइड होता है। फ्यूजन मतलब वही है कि पेरेंट सेल जो डिवाइड होता है वो डॉटर सेल में जो होता है डिवाइड हो जाता है। अब उसके अंदर दो होते हैं, एक होता है बाइनरी फ्यूजन, एक होता है आप लोग का मल्टीपल फ्यूजन। अब ये बाइनरी फ्यूजन जो होता है ये टू सेल, यानी कि ये जब डिवाइड होता है पेरेंट सेल जब डॉटर सेल में डिवाइड होगा तो कितने सेल में डिवाइड होता है, वो बेसिकली टू सेल में डिवाइड होता है। बाइनरी जो होता है वो जब पेरेंट से जब डिवाइड होता है डॉटर में तो वो दो डॉटर जो है दो सेल में जो होता है वो डिवाइड हो जाता है।
उसका एग्जाम्पल होता है अमीबा। अब उसके बाद जो आप लोग का हो जाता है मल्टीपल फ्यूजन। अब ये मल्टीपल फ्यूजन जैसे कि नाम में ही क्लियर है कि ये जब डिवाइड होता है, पेरेंट सेल जब डिवाइड होता है डॉटर में, तो वो जो है दो डॉटर, तीन डॉटर, बहुत ज़्यादा हज़ारों थाउजेंड डॉटर में जो है वो डिवाइड हो जाता है। तो उसको जो हम लोग उसका एग्जाम्पल आप हम लोग का जो हो जाता है वो हम लोग का हो जाता है प्लाज्मोडियम। एग्जाम्पल क्या हो जाता है, प्लाज्मोडियम। बेसिकली बाइनरी में क्या था, जो पेरेंट सेल जो होता है सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल डॉटर में डिवाइड हो जाता है, टू सिंगल डॉटर सेल में जो होता है वो डिवाइड हो जाता है। और वही मल्टीपल फ्यूजन आप लोगों को क्या होता है, वो दो या दो से कई गुना ज़्यादा, तीन चार या जितने भी हो जाए, थाउजेंड सेल हो जाए, उससे डॉटर सेल में जो होता है वो डिवाइड हो जाता है। उसका एग्जाम्पल आप लोग वो कौन सा है, फ्रेगमेंटेशन।
पॉइंट का प्लाज्मा
इसका ये क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन बेसिकली ये ऐसा होता है जो एक पेरेंट सेल होता है वो उसको अगर आप लोग बीस से डिवाइड कर दें, या आप लोग मान लीजिए कि आप लोग का एक पेरेंट सेल है, एक आप लोग का सेल, इसको अगर हम लोग जब दो से डिवाइड कर देंगे, बीस से हाफ हाफ डिवाइड कर देंगे, तो ये क्या करता है, ये बेसिकली अपने आप को जो है कंप्लीट कर लेता है तुरंत। ये जो आपने एक सेल को जो है डिवाइड किया, अब ये डिवाइड डिवाइड ये दो सेल हो गए, अब ये दोनों सेल अपने आप को पूरे फुल सेल में जो है अपने आप जो है कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि फिर से एक नया ऑर्गेनिज्म जो है पूरा को पूरा बना लेंगे। उसको हम लोग जो है फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। और उसका अब ये रीजनरेशन जो होता है ये कैसे होता है, तो रीजनरेशन बेसिकली आप लोग का ऐसा ही है जैसे आप लोग का फ्रेगमेंटेशन है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग ये है कि इसमें एक सेल को जैसे आप लोग ने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, ये एक दो तीन, ये तीन आप ये एक सेल मान लीजिए रफली डायग्राम है, इसको आप लोगों ने तीन में डिवाइड कर दिया।
गायरा स्पाइरोजाइरा। अब
अब ये सेल ये क्या करेगा, ये सेल जो है अपने आप को फिर से कंप्लीट करता चला जाएगा और एक आप लोग की ऐसी चेन बनती चली जाएगी, ये पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म जो है कंप्लीट करता जाएगा। लेकिन इसमें भी सेम वही हो रहा था, लेकिन ये अपना काम कैसे करता है, ये अपना काम ऐसे करता है कि इसके अंदर जब तक के जनरेटिव सेल प्रेजेंट है, जनरेटिव सेल अगर प्लांट के ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट है तभी वो जो है वो अपने आप को जो है रीजनरेट करेगा और अपने आप को एक फुल कंप्लीट सेल पूरा ऑर्गेनिज्म जो है अपना खुद कंप्लीट कर लेगा। लेकिन वहीं आप, आप लोग अगर फ्रेगमेंटेशन की बात करेंगे तो इसमें कोई भी रीजनरेटिव सेल नहीं होता है, तब भी ये अपने आप को पूरा का पूरा जो है बना लेता है, पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेता है एक ऑर्गेनिज्म को। लेकिन आप लोग का जो रीजनरेशन है इसमें जो है जब तक के रीजनरेटिव सेल है तभी तक के ये अपने आप को बना पाएगा, पूरा कंप्लीट कर पाएगा। अगर इसके अंदर रीजनरेटिव सेल नहीं हुई, इनकम्प्लीट हुई, तो ये अपने जो है प्रोसेस है वो उसको नहीं कर पाएगा। अब उसके बाद आप लोग को आते हैं बडिंग में। तो ये बडिंग क्या होता है, ये बेसिकली आप लोग एक एग्जाम्पल ये देख सकते हैं कि जैसे ये आप लोग का कोई प्लांट है, तो इसमें क्या होता है, ये इसका रूट है और इसमें से ये जो है बेसिकली ऊपर की तरफ निकला हुआ है। तो इसमें एक रूट के पास से ही जो है एक और प्लांट जो है, एक और प्लांट या सीड जो कह सकते हैं, वो आप लोग का एक जो है रीजनरेट हो जाता है। अब ये जब पूरा कंप्लीट हो जाता है तो ये यहाँ से ब्रेक हो जाता है, ये पूरा अपना अलग बन जाता है। तो इसी को बेसिकली आप लोग जो है बडिंग कह सकते हैं कि इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर प्लांट के रूट से, प्लांट के रूट से एक नया ऑर्गेनिज्म निकलता है और वो ऑर्गेनिज्म निकलने के बाद वो क्या करता है, वो कट डाउन कर देता है, ब्रेक डाउन कर देता है, जिससे वो पूरा का पूरा अलग हो जाता है। ऐसे ही अपने आगे करेगा, ये पूरे की पूरी एक चैन बनती चली जाएगी। इसका एग्जाम्पल है hydra yeast. Hydra and कौन सा वेजिटेटिव प्रोपगेशन।
यीस्ट।
अब ये वेजिटेटिव प्रोपगेशन कितने टाइप के होते हैं, ये आप लोग के दो टाइप के होते हैं। बेसिकली इसमें क्या होता है, इसमें जो प्लांट आपका है ये अपने ऑर्गेनिज्म को जो है अपने स्टेम में या अपने लीव में हर जगह जो है प्रोड्यूस करता है, उसी को आप लोग वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कहते हैं। आइए एग्जांपल से समझते हैं। जैसे पहला पार्ट इसका नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपगेशन। अब ये नेचुरल है तो नेचुरल का मतलब क्या हो रहा है, जिसमें हम लोग का कोई भी इंटरफेयर नहीं है, वो अपने ही खुद से नेचर से जो है नेचुरल है, नेचर से बन रहा है। अब वो कैसे हो सकता है, जैसे आप लोग देखोगे कि प्लांट के जो स्टेम होता है पेड़ का, तो स्टेम से आप लोग के अंदर क्या आता है, स्टेम के अंदर आप लोग का जो है टर्म्यूरिक और जिंजर जो है वो आप लोग का जनरेट हो जाता है, एक ऑर्गेनिज्म टाइप का जो है पूरा का पूरा वो निकल आता है। अगर, अगर वहीं आप लोग बात कर लें लीव की, तो लीव में से क्या रिजनरेट होता है, लीव में से एक आप लोग का है ब्रायोफाइलम, ये आप लोग को याद करना पड़ेगा, नाम अजीब है, ब्रायोफाइलम। ये क्या होता है, ये आप लोग के लीव के जो है ऊपर ऊपर किनारे किनारे जो है हल्का हल्का निकल जाता है, और जब ये बहुत ज़्यादा हो जाता है तो ये निकल जाता है, उसके बाद ये जो है, ये जो है अपने आप को जो है गिरा देता है, यानी पेड़ से वो टूट जाता है। उसके बाद ज़मीन के पर गिरने के बाद वो अपने आप को फिर से रीजनरेट कर लेता है, एक नया पेड़ निकाल देता है। वैसे ही आप लोग के स्टेम में से जब आप लोग का ये टर्म्यूरिक और जिंजर निकलता है तो निकलने के बाद जो है ये गिर जाता है। जब ज़मीन पर गिरने के बाद जो है ये अपने बीज से सीड से ही एक नया जो है उसी चीज़ का पेड़ जो है वो निकल जाता है। तो बेसिकली इससे आप लोग क्या समझ रहे हैं कि इससे आप लोग की जो है वेरिएशन जो है कम हो रही है। क्या, जैसे कि ह्यूमन बीइंग में वेरिएशन ज़्यादा होती है क्योंकि एक Chemical Reaction है, डीएनए ट्रांसफ़र हो रहा है तो एग्जैक्ट ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। लेकिन वहीं अगर आप लोग प्लांट की बात करें तो वहाँ पे लेस वेरिएशन होती है। क्यों? क्योंकि अगर आप लोग देखेंगे कि स्टेम से जैसे ही जैसे ही सीड से, जैसे आप लोग का जिंजर की सीड है तो जिंजर की सीड जैसे ज़मीन में आप लोग बोएँगे तो उसके बाद जो पेड़ निकलेगा वो जिंजर का ही निकलेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं होती, इसलिए इसके अंदर जो है लेस वेरिएशन होती है। वेरिएशन मतलब आगे पीछे थोड़ा सा। अब एक दूसरा आप लोग का पार्ट जो है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का, आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। अब ये आर्टिफिशियल कैसे है, जिसमें हम लोग का इंटरफेयर है, जो हम लोग कर रहे हैं, वो हम लोग कैसे कर रहे हैं, वो हम लोग कर रहे हैं कटिंग से कि हम लोग काट देते हैं पेड़ को, और पेड़ को काटने के बाद जो है उसकी जो स्टेम होती है उसको एक ज़मीन के अंदर जो लगा देते हैं, वो फिर से अपने आप को जो है रीजनरेट कर लेता है। ये किसके हेल्प से होता है, ये with the help of cutting के होता है। तो ये आप लोग का आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में हो जाता है। अब इसके बाद जो आप लोग आ जाते हैं क्राफ्टिंग में। क्राफ्टिंग में बेसिकली क्या हो सकता है कि जैसे कोई एक पेड़ है उसकी जो है वो ख़राब हो रहा है, उसके में जो है अच्छा नहीं हो रहा है, वो ख़राब होता जा रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक कोई अच्छा पेड़ लेंगे, उसकी स्टेम जो है उसको ले लेंगे और उन दोनों को बीच से एकदम अच्छे से जो है मिक्सअप कर देंगे, गैप जो है जोड़ देंगे और उसको एक रस्सी से बांध देंगे। जब थोड़े दिन तक बांध देंगे तो जब दोनों आपस में कवर हो जाएंगे तो जो आप लोग का जो प्लांट ख़राब था वो अच्छे वाले ऑर्गेनिज्म जो है ख़राब वाले ऑर्गेनिज्म को जो है कवर कर लेगा और पूरा का पूरा आप लोग का प्लांट अच्छा हो जाएगा, वो आप लोग का ऑर्गेनिज्म जो है प्रोड्यूस करने लगेगा, यानी कि फ्लावर या फ्रूट जो भी है वो आप लोग का जो है निकलने लगेगा। ये किसके हेल्प से होता है, ये क्राफ्टिंग। ये जो हम लोग समझते हैं वो हम लोग समझते हैं अपना स्पोर फॉर्मेशन। अब ये स्पोर फॉर्मेशन क्या होता है, बेसिकली स्पोर क्या होता है, तो पहले डेफिनेशन हम लोग पढ़ते हैं। In spore formation plant produce thousand of microscope, यानी कि स्पोर के हेल्प से थाउजेंड ऑफ माइक्रोस्कोप जो है, माइक्रोस्कोप जो है वो प्लांट प्रोड्यूस करते हैं और रिप्रोडक्शन करते हैं unit cell spores which individually जो होता है ग्रो प्लांट कर देता है, यानी कि वो स्पोर जो होता है वो अपने आप में खुद इंडिविजुअल ग्रो कर देता है पूरे पूरे प्लांट को। और ये जो है किसके हेल्प से करते हैं प्लांट, ये आप लोग के जो है तो आप लोग के करते हैं, आप लोग या स्पोर के स्पोर्स में से जब इन लोग का रिप्रोडक्शन होता है तो थाउजेंड ऑफ माइक्रोस्कोप निकलते हैं, जिससे वो पूरे के पूरे जितने माइक्रोस्कोप निकलते हैं वो खुद का खुद पूरा का पूरा प्लांट जो है वो जो है वो कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं, यानी ग्रोथ कर लेते हैं।
प्लांट के ये इसको आप
डायग्राम एक प्लांट का, इससे पूरा का पूरा हम लोग जो है सारे पॉइंट को अच्छे से समझते हैं कि ये स्पोर फॉर्मेशन कैसे होता है और ये जो पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म है वो एक प्लांट से लेकर दूसरे प्लांट तक के ये कैसे ऑर्गेनिज्म जो है ट्रांसफर होता है, ये सब कैसे किसके थ्रू होता है। तो सबसे पहले ये आप लोग का रफली डायग्राम है, ये आप लोग देख लीजिए। ये आप लोग का जो है ये सेपल होता है। सेपल क्या होता है बेसिकली, जो आप लोग के फूल के फ्लावर के नीचे देखे होंगे जो ग्रीन कलर की जो लीव होती है वही आप लोग का बेसिकली सेपल होता है। सेपल, सेपल का वर्क क्या होता है, ये आप लोग के जो फूल है उसको जो है फ्लावर जो आप लोग का है उसको जो है ये प्रोटेक्शन करता है। अब उसके ऊपर जस्ट उसके ऊपर आप लोग का जो पेटल हो जाता है, पेटल क्या, वही आप लोग की जो लीव होती है खुशबूदार, मतलब कि जो आप लोग के फ्लावर का मेन जो फ्लावर होता है, पत्ती होती है फ्लावर की जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है और इसमें से जो है बहुत अच्छी खुशबू निकलती है। अब इसी के अंदर जो है आप लोग का नेक्टर भी जो है प्रेजेंट रहता है। अभी पता चलेगा कि इसी के थ्रू जो है वो आप लोग की जो इंसेक्ट होते हैं वो कैसे आप लोग का जो है ऑर्गेनिज्म को फ्लावर के रिप्रोड्यूस करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह तक के ट्रांसफ़र करते हैं, जिससे ऑर्गेनिज्म होता है। अब इसके जस्ट ऊपर यहाँ पे ये चीज़ ऐसे ऐसे निकली रहती है, आप लोग देखे होंगे। तो ये बेसिकली क्या होता है, तो ये जो चीज़ ऐसे ऐसे निकली हुई है, एक लीव की एक पतली ऐसी ट्यूब जो है, ये बेसिकली पूरा का पूरा आप लोग का एक स्टेमन कहलाता है। और स्टेमन क्या होता है, स्टेमन के अंदर आप लोग के दो चीज़ आते हैं, एक आप लोग का होता है एंथर, एक आप लोग का होता है फिलामेंट। अब ये एंथर होता है, ये स्टेमन क्या होता है, स्टेमन बेसिकली आप लोग का जो होता है मेल जिमेंट होता है। क्या होता है, मेल जिमेंट होता है, उसके अंदर आता है एंथर और फिलामेंट। अब ये जो एंथर है ये बेसिकली आप लोग को ये ऊपर ऊपर ये गोल गोल जो है यही आप लोग का एंथर है, और फिलामेंट ये पूरी की पूरी जो ट्यूब है इसको हम लोग फिलामेंट कहते हैं। अब ये जो एंथर है गोल गोल जो ऊपर बना हुआ है, इसके अंदर जो प्रेजेंट रहता है वो आप लोग का प्रेजेंट रहता है पोलन ग्रेन। क्या प्रेजेंट रहता है, पोलन ग्रेन। पोलन ग्रेन इसके अंदर प्रेजेंट रहता है और यही पोलन ग्रेन जो होता है जब आगे जाके जब ये टूट जाता है या अपनी अपने आप को खोल देता है तो इसके अंदर से जो है स्पोर जो आप लोग की होती है वो निकल जाती है। स्पोर सारी की सारी ज़मीन में गिर जाती है, जो कि आप लोग की थाउजेंड ऑफ माइक्रोस्कोप जो होती है वो जो प्रोड्यूस कर देती है, और वो जो आप लोग का जब ज़मीन में जाता है तो उससे फिर से पूरा का पूरा न्यू फूल जो होता है वो आप लोग का पूरा का पूरा रिप्रोड्यूस हो जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग रिप्रोडक्शन यूनिट कॉल्ड स्पोर कहते हैं। बेसिकली ये सब आप लोग का जो फूल के बाग वगैरह होता है उसमें सब ऐसे ही जो होते हैं फूल जो होते हैं वो एक के बाद एक निकलते चले जाते हैं। अब इसके बाद ये आप लोग की बात होगी फ्लावर के आधे पार्ट की। अब आधे पार्ट की बात करें तो इस साइड हम लोग का हम लोग का क्या होता है, हम लोग का होता है कार्पेल, यानी कि जिसको हम लोग कह सकते हैं पिस्टिल, मतलब ये हम लोग का फीमेल जिमेंट पार्ट होता है, फीमेल जिमेंट होता है। अब इसमें क्या क्या होता है, इसमें जो होता है सबसे पहले आप लोग का स्टिग्मा होता है। ये जो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं ये आप लोग का स्टिग्मा है।
अब इसके जस्ट नीचे ये जो चीज़ है, ये, ये आप लोग का जो स्टाइल होता है, यानी कि स्टाइल के ही जस्ट ऊपर जो आप लोग के स्टिग्मा, स्टिग्मा होता है, और ये पूरा का पूरा जो नीचे जाता है, यहाँ जो बीच में जो है ये आप लोग का ओवेरी हो जाता है। तो बेसिकली ये पूरा का पूरा प्लांट है और ये कैसे अपने आप को ट्रांसफ़र करता है, ये एंथर टू स्टिग्मा तक के जाता है, एंथर से लेकर स्टिग्मा तक के इंसेक्ट इनको जो है, उम, प्रोवाइड कर देते हैं, ट्रांसफ़र कर देते हैं इनके ऑर्गेनिज्म को, जिससे पूरा का पूरा रिप्रोडक्शन जो होता है, रिप्रोडक्शन वो जो सक्सेस हो पाता है। अब जैसे हम लोग समझते हैं कि इसको कहते हैं पॉलिनेशन एंथर टू सिग्मा, यानी कि सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ये पॉलिनेशन क्या होता है। पॉलिनेशन वही जो ये आप लोग का जो ये है, इसके अंदर पॉलीग्रेन होता है, इसके अंदर आप लोग का पॉलीग्रेन है, पॉलीग्रेन किसके अंदर है आप लोग का, एंथर जो आप लोग का है, एंथर के अंदर पॉलीग्रेन है। अब ये पॉलीग्रेन जो है ये कैसे ट्रांसफर होते हैं, तो इसमें जो आप लोग के पॉलीग्रेन जो आप लोग का होता है, इस बेसिकली इसके अंदर होता है स्पोर आप लोग का। अब ये जो स्पोर है यानी आप लोग का पोलीग्रेन है, ये बहुत ही ज़्यादा आप लोग का स्टिकी होता है। कैसा होता है, बहुत ही ज़्यादा आप लोग का स्टिकी। जैसे कि इसके ऊपर जैसे इंसेक्ट बैठते हैं आके, इसके ऊपर जैसे इंसेक्ट बैठेंगे आके, तो उनके पैर में या उनके हर जगह जो है बॉडी पार्ट में ऑर्गेनिज्म में ये जो है स्टिक हो जाता है। और उससे जब ये जो है दूसरे प्लांट, दूसरे प्लांट के या उसी प्लांट के जो है इसमें स्टिग्मा में जब चले जाते हैं तो क्या होता है, यहाँ पे ये रिलीज़ कर देते हैं। उससे जो है आप लोग का जो ऑर्गेनिज्म है, जो आप लोग का ये प्लांट के पार्ट है, फ्लूइड होता है, ये आप लोग का नीचे चला जाता है ओवेरी तक के। अब ये प्लांट दो टाइप के होते हैं। एक प्लांट वो होते हैं जिसमें जो आप लोग का एंथर भी, एंथर भी होता है, यानी कि आप लोग का स्टीमेन भी होता है, और आप लोग का जो है पिस्टिल यानी फीमेल जेमेंट भी होता है। एक प्लांट में मेल फीमेल भी होता है, फीमेल फीमेल भी होता है। और एक प्लांट आप लोग का ऐसा होता है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मेल फीमेल होता है या सिर्फ और सिर्फ सिंगल फीमेल होता है। तो इसके अंदर जो आप लोग का पोलिनेशन जो होता है, इसके अंदर जो है यहाँ से इंसेक्ट उठाता है एंथर के अंदर से जो आप लोग का पोलन ग्रेन है, पोलन ग्रेन पर बैठ के इस पोलन ग्रेन से उड़ के जब दूसरे पोलन ग्रेन तक के जाता है और वहाँ पे जो है आप लोग का स्टिग्मा जो होता है, स्टिग्मा पे जब आप लोग का फ्लूइड जो ऑर्गेनिज्म जो है उसको रिलीज कर देता है, इसी को हम लोग जो है पोलिनेशन कहते हैं। यानी कि एंथर टू सिग्मा जो है ये ट्रांसफर होता है। एंथर ये आप लोग का है और सिग्मा आप लोग का ये, यहाँ से यहाँ तक ही जो है ये ट्रांसफर होता है। अब ये दो पार्ट में ट्रांसफर होता है, कैसे कैसे, एक आप लोग का होता है सेल्फ और एक आप लोग का है क्रॉस। तो सेल्फ बेसिकली वही जो प्लांट्स जो है अपने ही पे, अपने ही प्लांट, अपने ही जो है फ्लावर में, यानी कि अपने ही फ्लावर से जो है एंथर में से इन्होंने जो है ऑर्गेनिज्म को उठाया, यहाँ से उठे और फिर यहाँ पर आके बैठ गए अपने ही प्लांट में, और यहाँ पे जो उन्होंने रिलीज कर दिया और नीचे जो है ओवेरी तक के आ गए। तो ये क्या होता है, ये आप लोग का सेल्फ हो जाता है, सेल्फ पोलिनेशन हो जाता है। लेकिन वही क्रॉस पोलिनेशन वो होता है जो एक प्लांट जो है अपने एंथर में बैठ के वहाँ से जो है फ्लूइड स्टिक करके और दूसरे प्लांट पे जाके बैठ जाते हैं। कहाँ पे जाके बैठते हैं, स्टिग्मा में जो आप लोग का फीमेल जेंट होता है, जीमेंट होता है, उसमें जब जाके बैठ जाते हैं तो वहाँ पे पूरा ऑर्गेनिज्म जो है वो ट्रांसफर हो जाता है। तो वो आप लोग को कौन सा होता है, क्रॉस होता है, यानी एक से लेके दूसरे तक के। तो बेसिकली यही आपका, यहीं पर आपका पूरा का पूरा जो है ये आप लोग का प्लांट वाला जो है कंप्लीट हो गया। और इसी के साथ साथ आप लोग का पूरा का पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट हो गया। पोलिनेशन की डेफिनेशन याद कर लीजिएगा, बेसिकली एग्जाम में जो है बार बार पूछी जाती है। तो पूरी की पूरी साइंस जो है वो हम लोग की कवर हो चुकी है। और जो है अब हम लोग कल से जो है इंग्लिश शुरू करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अपने सारे के सारे दोस्तों तक पहुंचाएं।
ताकि उनके भी सारे के सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो जाएं और बोर्ड्स में बहुत ही ज़्यादा अच्छे मार्क्स ले आएँ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहिए, टाइम बहुत ही कम बचा है। जितनी ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतने ज़्यादा आप लोग के बोर्ड में मार्क्स जो है वो इंक्रीज़ हो जाएंगे और आप लोग को टाइम मैनेजमेंट का भी पता चलता जाएगा कि कितने देर में कितने क्वेश्चन जो हैं वो हम लोग को करने हैं। इंग्लिश की वीडियो आनी शुरू हो जाएगी कल से, दो से तीन दिनों पूरी की पूरी इंग्लिश कंप्लीट होने वाली है। उसके बाद आप लोग की साइंस की आई चुकी है, साइंस की सारी वीडियो देखिए, अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। उसके बाद एसएसटी और हिंदी की भी दिक्कत ना लीजिए, उसकी भी वीडियो आ जाएगी और आप लोग को जो है पूरा का पूरा पढ़ा दिया जाएगा, बोर्ड्स की कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करिए ताकि जो है और भी लोगों का फ़ायदा हो पाए और वो लोग भी अपने कॉन्सेप्ट जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर कर सकें। ओके।